चिड़िया का बेटा कुकू और कालू कौवे का बेटा जग्गू आपस में दोस्त तो थे, मगर जग्गू हर समय कुकू को बेवकूफ़ बनाने के चक्कर में ही रहता। एक दिन कुकू और जग्गू भोजन की खोज में उड़ते हुए जा रहे थे कि कुकू की नज़र एक तरबूज की बेल पर जाती है, जिस पर दो छोटे-छोटे तरबूज लगे हुए थे। वो दोनों उस बेल के पास चले जाते हैं।
जग्गू, देखो तो ये तरबूज की बेल कैसे सूख रही है। इस पर तो दो तरबूज भी लगे हुए हैं। जग्गू, हम इस बेल को नदी से पानी लाकर डालते हैं और फिर जब ये तरबूज पक जाएंगे तो दोनों मिलकर खाएंगे। हाँ कुकू, तरबूज बहुत मजे के होते हैं। चलो मैं भी आपके साथ नदी से पानी लेने जाता हूँ।
फिर वो दोनों नदी से पानी लाते हैं और उस बेल को डाल देते हैं।
आज के बाद हम दोनों रोज इस बेल को पानी दिया करेंगे ताकि हमारे ये तरबूज जल्दी पक सकें और बेल हरी भरी रहे।
फिर वो दोनों दोस्त वहाँ से चले जाते हैं। रात को कुकू अपनी मम्मा के साथ लेटा हुआ था।
मम्मा, आज मैंने और जग्गू ने एक तरबूज की बेल देखी, उस पर दो तरबूज भी लगे हुए थे।
अच्छा, वो कहाँ?
मम्मा, पहाड़ों के पास, और हमने उस बेल को पानी भी लाकर दिया था।
अब आप उस बेल को रोज पानी देना और फिर कुछ ही दिनों में वो तरबूज पक जाएंगे। कुकू अपनी मम्मा को ऐसे बताता है।
मम्मा, मम्मा, जब वो तरबूज पक जाएंगे तो हम दोनों दोस्त वो तरबूज मजे से खाएंगे।
नहीं नहीं जग्गू, जब तरबूज पक गए तो हम वो तरबूज कुकू से चोरी चोरी ही तोड़ लाएंगे, तब तक तुम उससे कोई बात ना करना। ऐसे कुकू हर रोज उस बेल को पानी देने जाता, मगर वो जब भी जग्गू से तरबूज की बेल को पानी देने का कहता तो वो कोई ना कोई बहाना बना देता।
जग्गू, चलें, आप कल भी नहीं गए थे तरबूज की बेल को पानी देने। कुकू, आज तो मेरे पेट में दर्द है, मैं कल जाऊंगा।
आज तुम अकेले ही चले जाओ।
फिर रोज की तरह कुकू अकेला ही चला जाता है। ऐसे ही कुछ दिन गुजर जाते हैं और वो तरबूज अब काफी बड़े हो गए थे। वो तरबूज अब पक गए थे। कुकू बेटा, अभी तक पके नहीं आपके तरबूज? जब पके तो अकेले अकेले ना खा लेना, अपनी मम्मा को भी थोड़ा सा देना।
मम्मा, तरबूज तो काफी बड़े हो गए हैं, बस अब एक दो दिन में हम वो तरबूज तोड़ लेंगे।
उधर जग्गू कौवे की मम्मा भी जग्गू से कहती है, जग्गू चलो मुझे दिखाओ कि अब वो तरबूज कितने बड़े हो गए हैं।
मम्मा चलें चलें, मुझे तो ऐसा लग रहा है कि वो तरबूज अब पक गए हैं।
जग्गू और उसकी मम्मा तरबूज देखने जाते हैं।
पागल, ये तो पक गए हैं, ये अंदर से लाल हो गए होंगे। तो मम्मा, हम ऐसा करते हैं कि एक तरबूज में सुराख करके उसके अंदर ही बैठकर तरबूज खा लेते हैं। अगर तोड़कर ले गए तो कुकू हम पर शक करेगा।
अपनी माँ की तरह बहुत बड़ा सियाना चोर बनेगा मेरा बेटा। फिर गोरी अपनी चोंच से एक तरबूज में सुराख करती है और पहले जग्गू तरबूज के अंदर जाकर तरबूज खाता है और उसकी मम्मा बाहर बैठ जाती है।
जग्गू, अब बस भी करो, अपनी मम्मा को भी खाने दो।
फिर जग्गू बाहर आ जाता है और गोरी तरबूज के अंदर जाकर तरबूज खाने लगती है।
जग्गू, सच में मैंने पहले कभी इतना मीठा और स्वादिष्ट तरबूज नहीं खाया। मम्मा मम्मा, अब ये दूसरा तरबूज हम कल खाएंगे और कुकू देखता ही रह जाएगा।
फिर वो दोनों माँ बेटा अपने घर चले जाते हैं। शाम को कुकू जग्गू के पास आता है।
जग्गू, चलें आज हम वो तरबूज तोड़कर आपस में बांट लेते हैं। नहीं नहीं कुकू, अभी तो वो तरबूज कच्चे हैं। तो फिर चलो हम देख कर आते हैं, कहीं हमारे तरबूज कोई तोड़ ही ना ले।
फिर जग्गू और कुकू तरबूज देखने चले जाते हैं। कुकू बैठा हुआ था कि उसका ध्यान तरबूज में एक सुराख पर जाता है।
जग्गू जग्गू, ये देखो, इस तरबूज में सुराख कैसे हुआ? मम्मा, मुझे क्या पता, शायद कोई चूहा खा गया होगा तरबूज।
ये सुनकर कुकू बहुत दुखी हो जाता है। वो कई दिनों से उस तरबूज की बेल को पानी जो दे रहा था।
ये ज़रूर इस जग्गू के बच्चे का ही काम होगा। मुझे अपना हिस्सा तो लेना ही होगा।
फिर जग्गू और कुकू घर चले जाते हैं। कुकू वापिस आकर दूसरा तरबूज तोड़कर अपने घर ले जाता है और वो माँ बेटा मिलकर मज़े मज़े से वो तरबूज खा लेते हैं। दूसरे दिन जब जग्गू और उसकी मम्मा दूसरा तरबूज खाने जाते हैं तो वहाँ कोई भी तरबूज ना था।
मम्मा, तरबूज कहाँ गया? हाँ, मुझे लगता है वो कुकू का बच्चा हमसे भी तेज निकला। एक हमने खा लिया और दूसरा वो तोड़ कर ले गया। जग्गू, जल्दी से जाओ और कुकू से जाकर पूछो।
जग्गू जल्दी से कुकू की तरफ़ जाता है। कुकू घर के बाहर ही बैठा हुआ था।
कुकू, कुकू, वहाँ दूसरा तरबूज नहीं है। पहले तुम ये बताओ, तुम अकेले वहाँ क्या करने गए थे? और रही बात तरबूज की, लगता है वो तरबूज कोई बिल्ली खा गई होगी।
ये सुनकर जग्गू सब समझ जाता है और शर्मिंदा होकर वहाँ से चला जाता है और कुकू हंसने लग जाता है। प्यारे दोस्तों, इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि जैसा करोगे वैसा भरोगे। जंगल के सभी पक्षी बहुत परेशान थे क्योंकि उस जंगल में खज़ां का मौसम चल रहा था और उस मौसम में भोजन कहीं से भी ना मिलता था। अब तो पक्षी भोजन को लेकर आपस में लड़ने लगे थे।
ये दाना मेरा है, मैं यहाँ पहले आया था।
क्या? क्या कहा? मैं दाना कल देख कर गया था। कल मुझे भूख नहीं थी, इसलिए मैंने सोचा कि मैं ये दाना आज खाऊँगा और आज तुम आकर अपना हक जता रहे हो।
अगर ऐसा है तो तुम ये दाना खा कर दिखाओ। मेरा नाम भी कबूतर नहीं, अगर तुम्हारी ये बड़ी चोंच तोड़ कर ना रख दी तो।
कबूतर और तोता आपस में लड़ने ही वाले थे जब वहाँ रानो चिड़िया आ जाती है। ये आप क्या कर रहे हैं? आप अच्छे दोस्त हैं और क्यों आपस में लड़ रहे हैं? दोस्ती का पता मुश्किल समय में ही तो चलता है। थोड़ा मुश्किल समय क्या आया, आपने आपस में लड़ाई शुरू कर दी।
चिड़िया बहन, ठीक कहा आपने, हम गलत कर रहे थे। ये लें कबूतर, ये दाना आप खा लें, मैं कहीं और से ढूंढ लूँगा।
मुझे माफ करना दोस्त, आप ये दाना खा लें।
फिर चिड़िया उन दोनों में आधा आधा दाना बांट देती है और वो दोनों आधा आधा दाना खा लेते हैं। मम्मा चिड़िया ने भी अपने लिए आज का भोजन ढूंढ लिया था। फिर वो सब अपने अपने घर को चले जाते हैं।
मम्मा, पहले आप दाना खाएं, मैं बाद में खाऊंगा।
बेटा, मैंने तो रास्ते में ही भोजन खा लिया था। ये दाना मैं आपके लिए लाई हूँ, आप खा लें।
मुझे सब पता है मम्मा, आप कल से भूखी हैं।
ऐसा कहते हुए कुकू एक चने का दाना अपनी मम्मा की तरफ बढ़ाता है।
ये ले मम्मा, हम दोनों एक एक दाना खा लेते हैं।
फिर वो दोनों माँ बेटा एक एक चने का दाना खा लेते हैं।
मम्मा, अगर हमारे जंगल में बहार नहीं है तो हो सकता है किसी और जंगल में बहार हो और हमें वहाँ से दाना मिल जाए।
कुकू बेटा, हाँ, मगर हमें क्या पता कि इस समय बाहर कहाँ है और हमें दाना कहाँ से मिलेगा।
तो मम्मा, हमें कोशिश करनी चाहिए ना, हो सकता है कोशिश करने से हमें कहीं से दाना मिल जाए। अगर कोई ऐसा नहीं करता तो मैं करूँगा। मम्मा, मैं अपने जंगल के पक्षियों के लिए दाना ढूंढूंगा।
अच्छा अच्छा, ढूंढ लेना। अब आप सो जाएं, बहुत रात हो गई है। फिर कुकू और उसकी मम्मा सो जाते हैं। दूसरे दिन मम्मा चिड़िया नदी पर बैठी गोरी कौवी से कहती है, मेरा कुकू भी आज दाना ढूंढने गया हुआ है।
अच्छा, उसे कैसे दाना मिलेगा? ऐसे मौसम में तो हम बड़े पक्षियों को कुछ नहीं मिलता, फिर उसे क्या मिलेगा?
मगर गोरी कौवी और उसकी मम्मा ये नहीं जानती थीं कि कुकू तो आज उड़ते उड़ते दूर घने जंगल में चला गया है। वो वहाँ चला गया है जहाँ कोई भी पक्षी अभी तक नहीं गया था। वहाँ के पेड़ बहुत घने थे। कुकू के लिए उड़ना बहुत मुश्किल था, मगर फिर भी वो पेड़ों से बच बच कर आहिस्ता आहिस्ता इधर उधर देखता हुआ उड़ा जा रहा था। वो थोड़ा और आगे जाता है और फिर अचानक कुकू को एक बड़ा पेड़ दिखाई देता है जिस पर कोई फल लगा हुआ था। कुकू जल्दी से उस पेड़ के पास जाता है। जब कुकू उस पेड़ के पास जाता है तो देखकर हैरान हो जाता है कि वो तो एक विशाल आम का पेड़ था जिस पर मीठे मीठे रसीले आम लगे हुए थे। ये देखकर कुकू की तो खुशी का कोई ठिकाना ना था।
मैंने कर लिया, मैंने कर लिया, मैंने सब पक्षियों की परेशानी का उपाय ढूंढ लिया। अब सारे पक्षी मैंगो खाएंगे।
फिर कुकू वहाँ बैठकर एक आम खाता है जो बहुत मीठा था और कुकू एक आम अपनी मम्मा के लिए तोड़कर वापस उड़ता है। वो बहुत तेजी से उड़ता हुआ अपने घर पहुंच जाता है।
मम्मा, मम्मा, देखें मैं आपके लिए क्या लाया हूँ।
कुकू, मुझे अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हो रहा, आप ये आम कहाँ से ले आए हैं?
मम्मा, एक बार इसे खा कर देखें, ये आम बहुत रसीला है और मैंने एक आम के पेड़ की खोज भी कर ली है जिस पर इस तरह के ढेर सारे आम लगे हुए हैं।
फिर मम्मा चिड़िया वो आम खा लेती है। सच में बेटा, ये आम तो बहुत स्वादिष्ट था।
मम्मा, कल हम सब पक्षियों को साथ लेकर वहाँ उस पेड़ के पास जाएंगे।
मेरे छोटे से बेटे ने तो बड़ा काम कर लिया है। फिर सुबह हो जाती है। कुकू और उसकी मम्मा दूसरे पक्षियों को साथ लेकर आम के विशाल पेड़ की तरफ जाते हैं। कुकू तो आज ऐसे आगे आगे उड़ रहा था जैसे वो सारे पक्षियों से बड़ा हो, क्योंकि उसने बहुत बड़ा काम कर लिया था। वो सब पहुंच जाते हैं। मिठू तोता तो आज उस आम के पेड़ को देखकर इतना खुश हो रहा था कि कुकू का मुंह चूमने लगा। कालू कौवा भी उल्टी छलांगे लगा रहा था।
कुकू बेटा, आपने हम सबकी जान बचा ली। अब ये पेड़ हम सब पक्षियों को कई दिन तक आम देता रहेगा।
मम्मा चिड़िया को अपने बेटे पर बहुत गर्व महसूस हो रहा था और कुकू भी थोड़ा अकड़ कर बैठा हुआ था। प्यारे दोस्तों, मुश्किल हालात में एक दूसरे से लड़ने की बजाय उसका उपाय तलाश करना चाहिए।